Hello guys, welcome to my study Dost YouTube channel. कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मॉक टेस्ट नंबर थर्ड और बात करें mock test first and second की, तो एवरेज स्टूडेंट्स का स्कोर 14 से 20 के बीच में रहा है। तो सभी भाई लोगों को बहुत बहुत बधाइयाँ, आप ऐसी ही अपनी पढ़ाई करते रहिए कंटिन्यू वे में। और कुछ स्टूडेंट्स के 25 आउट ऑफ 25 भी आए हैं, तो उनको भी बहुत बहुत बधाइयाँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं। आज का स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। तो चलो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। Before the alarm had stopped ringing, Reena had pulled up the shade, no error. Video pause करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। ये वाला कॉन्सेप्ट आपको टॉप 200 में बताया गया है। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो ऑप्शन नंबर बी में एरर होगा, हम यहाँ हेड का यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि मैंने आपको आफ्टर बिफोर का कॉन्सेप्ट बताया हुआ है कि बिफोर के बाद पास्ट इंडेफिनिट और आफ्टर के बाद क्या आता है, पास्ट परफेक्ट आता है। तो आई होप आप समझ गए होंगे बिफोर के बाद क्या आएगा, पास्ट इंडेफिनिट आएगा, ना कि पास्ट परफेक्ट। तो हम यहाँ से हेड कैंसिल कर देंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ऑप्शन नंबर बी में एरर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, the teacher told us that we should remain in the hostel if it rains, no error. Video pause करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो आई होप सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो ऑप्शन नंबर डी में एरर होगा, हम यहाँ रेन्स का यूज़ नहीं करेंगे। किसका यूज़ करेंगे? रेंड का यूज़ करेंगे, क्योंकि कॉन्सेप्ट होता है अगर रिपोर्टिंग वर्ब किस में पास्ट में है तो रिपोर्टेड स्पीच किस में आएगी, पास्ट में आएगी। तो आई होप आप इसको जानते होंगे ऑलरेडी पहले से ही कि अगर रिपोर्टिंग वर्ब किस में है, पास्ट में है, तो रिपोर्टेड स्पीच किस में आती है, पास्ट में आती है। ये भाई डायरेक्ट इनडायरेक्ट से लिया गया कॉन्सेप्ट है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, Ritika help poor and the sick people. Video pause करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो ऑप्शन नंबर सी में एरर होगा, हम यहाँ पुअर से पहले क्या लगाएंगे, द लगाएंगे, क्योंकि द प्लस पुअर क्या शो करेगा, होल ग्रुप को। किसको शो करेगा, होल ग्रुप को, यानी जितने भी पुअर लोग हैं, गरीब लोग हैं, उन सभी को ये क्या करेगा, रिप्रेजेंट करेगा द प्लस पुअर। तो आई होप आप समझ गए होंगे। रितिका हेल्प, रितिका मदद करना चाहती है किन की, सभी गरीब लोगों की, और जितने भी क्या है सिक पीपल हैं उन सब की क्या करना चाहती है, मदद करना चाहती है। तो हम द पुअर करेंगे क्योंकि ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, होल ग्रुप को। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ऑप्शन नंबर सी में एरर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, here is a red shirt which Sapna gave me yesterday. तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका।
तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो भाई ऑप्शन नंबर ए में एरर होगा, हम यहाँ ए का यूज़ नहीं करेंगे, किसका यूज़ करेंगे, द का यूज़ करेंगे, क्योंकि भाई यहाँ डेफिनेट कर दिया गया है here is the red shirt, उसी रेड शर्ट के बारे में बात कर रहे हैं, तो हमने क्या कर दिया, उस रेड शर्ट को क्या कर दिया, डेफिनेट कर दिया। तो हम डेफिनेट से पहले क्या लगाते हैं, द लगाते हैं। हम किसी भी चीज़ को, हम किसी भी चीज़ की पर्टिकुलर किसी चीज़ की बात करते हैं तो हम उससे पहले द का यूज़ करते हैं। तो here is the red shirt आएगा, ना कि here is the red shirt. तो I hope आप समझ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, I could not recall what she has advised me in this matter, no error. Video pause करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो ऑप्शन नंबर बी में एरर होगा, हम यहाँ हैज़ का यूज़ नहीं करेंगे, किसका यूज़ करेंगे, हैड का यूज़ करेंगे, क्योंकि बात किसकी हो रही है भाई, पास्ट की बात हो रही है। I could not recall, मुझे याद नहीं, what she advised me in this matter, उसने मुझे क्या सलाह दी थी इस मैटर के बारे में। तो भाई बात किसकी हो रही है, पास्ट की बात हो रही है, तो भाई हम प्रेजेंट क्यों यूज़ करेंगे, पास्ट यूज़ करेंगे, हैड आएगा ना कि हैज़। तो ऑप्शन नंबर बी में एरर था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, she paid for the drink. आपको क्वेश्चन टैग इसमें से फिल करना है, डिड शी आएगा, डिडंट शी आएगा, हैडंट शी आएगा। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। अगर भाई वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को एक लाइक करना। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट होगा, डिडंट शी यहाँ पर आएगा, क्योंकि पास्ट इंडेफिनेट दे रखा है और पास्ट इंडेफिनेट का हम जब नेगेटिव करते हैं तो क्या लगाते हैं, डिडंट लगाते हैं, तो डिडंट शी आपका राइट होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन टैग आपको पता होगा, अगर यहाँ पॉजिटिव है तो बाद वाला क्या बनता है, नेगेटिव, अगर स्टार्टिंग में नेगेटिव है तो बाद वाला क्या बनता है, पॉजिटिव बनता है। तो I hope आप इसको ऑलरेडी जानते होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कंजंक्शन से, we must hurry up dash we will miss the train, otherwise आएगा, इफ आएगा, अनलेस आएगा। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो भाई यहाँ जितने भी क्वेश्चन हैं सारे के सारे सेलेक्टेड क्वेश्चन हैं, सिंगल क्वेश्चन भी भाई आपका फालतू का नहीं है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो टेलीग्राम ग्रुप से, और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होगा, तो वहाँ जाके सभी भाई लोग ज्वाइन हो जाइए। और मैंने mock test first and mock test second की पीडीएफ ऑलरेडी आपको प्रोवाइड करा दी है टेलीग्राम ग्रुप पे, जिन्होंने नहीं देखी वहाँ जाके देख लीजिएगा। और इसकी पीडीएफ भी हम जल्दी ही अपलोड कर देंगे टेलीग्राम ग्रुप पर। तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो option number A will be right, otherwise. We must hurry up, हमें जल्दी करनी चाहिए, अदरवाइज अन्यथा हम क्या कर देंगे, ट्रेन को मिस कर देंगे। तो यहाँ otherwise option number A will be right. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, you dash give me my money back, have better आएगा, हैड बेटर आएगा, बेटर आएगा। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो option number B will be right, had better का हम यूज़ करेंगे, क्योंकि देखो हैड बेटर क्या होता है, किसको रिप्रेजेंट करता है, स्ट्रॉन्ग एडवाइस को और स्ट्रॉन्ग वार्निंग को। तो यहाँ देखो वार्निंग दी गई है स्ट्रॉन्ग वाली, you had better give me my money back. तो यहाँ स्ट्रॉन्ग, जब भी हम बात करें स्ट्रॉन्ग एडवाइस की या स्ट्रॉन्ग वार्निंग की, तो हम हैड बेटर का यूज़ करते हैं। तो यहाँ हैड बेटर आपका राइट होगा, option number B will be right, क्योंकि यहाँ स्ट्रॉन्ग वार्निंग दी गई है उसको, तो इसलिए हम हैड बेटर का यूज़ करेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, I am dash happy to hear this, very आएगा, वेरी मच आएगा, टू आएगा। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो I hope सभी ने इसका राइट आंसर सोच लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो भाई option number A will be right. देखो वेरी के साथ मच कब आता है, जब हमको एडजेक्टिव ना दे रखा हो उसके बाद में। बट देखो एडजेक्टिव दे रखा है बाद में, तो हम मच का यूज़ नहीं करेंगे, केवल और केवल किसका यूज़ करेंगे, वेरी का यूज़ करेंगे। तो I am very happy to hear this, तो option number A will be right. तो एक बार मैं रिपीट कर दे रहा हूँ, जब भी आपको एडजेक्टिव दे रखा हो तो हम वेरी और प्लस मच का यूज़ एक साथ नहीं करेंगे, केवल और केवल वेरी आएगा अगर बाद में एडजेक्टिव दे रखा है तो। तो I hope आप समझ गए होंगे। एक एग्जाम्पल समझते हैं, I love you very much. अब देखो वेरी मच के बाद कोई भी एडजेक्टिव नहीं है तो हमने वेरी मच यूज़ कर दिया। तो I hope आप समझ गए होंगे वेरी और वेरी मच में डिफरेंस। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको एडजेक्टिव बताना है अफेक्शन का। अफेक्ट होगा, अफेक्शनेट होगा, ऑप्शन सी अफेक्टिंगली होगा या ऑप्शन डी अफेक्शनेटली होगा। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। आपको एडजेक्टिव बताना है किसका, अफेक्शन का। ऑप्शन आप चेक कर लीजिए एक बार। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। Option number B will be right, affectionate होगा। तो अफेक्शन का एडजेक्टिव क्या होता है, अफेक्शनेट होता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपको करेक्ट स्पेलिंग बतानी है, तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो option number B will be right. क्या स्पेलिंग होती है, E M B A double R A double S. Embarrass की स्पेलिंग क्या होती है, E M B A double R A double S. तो option number B will be right. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपको क्या बताना है, बेस्ट एक्सप्रेस यानी सिनोनिम आपको बताना है किसका, अबॉर्टिव का। ऑप्शन आपके सामने गिवन है, अबॉर्टिव का आपको सिनोनिम बताना है क्या होगा।
तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो अबॉर्टिव का राइट आंसर होगा अनसक्सेसफुल यानी फेल। तो option number C will be right. बात करें अदर ऑप्शन की, तो प्लेंटीफुल माने क्या होता है? प्रचुर। बात करें लॉफुल, इसका मतलब क्या होता है? न्याययुक्त। और बात करें ऑप्शन डी की, फ्रूटफुल, इसका मतलब होता है उपजाऊ। तो भाई आपका राइट आंसर होगा अबॉर्टिव का अनसक्सेसफुल यानी फेल। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपको इसमें अभी क्या बताना है? सिनोनिम बताना है किसका? मैस्टिकेट का। ऑप्शन आपके सामने गिवन है, तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो option number A will be right, chew, क्योंकि मैस्टिकेट का मतलब क्या होता है? चबाना, और च्यू का भी मतलब क्या होता है? चबाना। तो option number A will be right. बात करें अदर ऑप्शन की, तो चौक मतलब क्या होता है? जाम होना। बाइट मतलब क्या होता है? टुकड़ा। और स्वेलो मतलब क्या होता है? पसंद या स्वाद। तो option number A will be right, masticate मतलब चबाना, तो इसका राइट क्या होगा? च्यू होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Option number A will be right. Next question आपको बताना है अपोजिट मतलब कि एंटोनिम किसका? एब्सटेन का। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो option number B will be right, क्योंकि एब्सटेन का मतलब क्या होता है? दूर रहना। और बात करें इंडल्ज का मतलब क्या होता है? लिप्त होना। तो option number B will be right. बात करें अदर ऑप्शन की, तो डिसमिस मतलब क्या होता है? रद्द करना। और डिसग्रेस मतलब मीन्स क्या होता है? शर्म। और बात करें रेपल, तो ये इसका सिनोनिम होता है किसका? एब्सटेन का। अगर हमसे सिनोनिम पूछता तो हम रेपल करके आते, क्योंकि इसका मतलब भी क्या होता है? दूर करना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपको ईडियम फ्रेज पूछा गया है sail in the same boat का। ऑप्शन चेक करिए क्या राइट होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो option number A will be right. Sail in the same boat का मतलब क्या होता है? Be in the same situation. तो option number A will be right. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपसे वन वर्ड पूछा है किसका? A person who is unable to pay his डेप्ट। ऑप्शन आपके सामने गिवन है सॉल्वेंट, बैंकर, इंसॉल्वेंट या लेंडर। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो option number C will be right, insolvent. इसका मतलब क्या होता है? दिवालिया। तो option number C will be right. तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आर्टिकल से है, I gave dash one rupee coin to him. A आएगा, एन आएगा, ऑप्शन सी द आएगा या कोई आर्टिकल नहीं आएगा। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो I hope सभी ने इसका राइट आंसर लगाया होगा। तो option number A will be right, हम ए आर्टिकल का यूज करेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका प्रपोजिशन से है। He was born dash tenth January 2018, with आएगा, बाई आएगा, इन आएगा, ऑन आएगा। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो option number D will be right, हम ऑन प्रपोजिशन का यूज करेंगे। तो option number D will be right, he was born on tenth January 2018। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है प्रपोजिशन से। One should abstain dash liquor. Option आपके सामने गिवन है, फॉर आएगा, सिंस आएगा, एट आएगा, फ्रॉम आएगा। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। और भाई मैंने ये आपका क्वेश्चन फिक्स्ड प्रपोजिशन में कराया हुआ है। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो option number D will be right. मैंने आपको बताया था एब्सटेन के साथ फिक्स्ड प्रपोजिशन है कौन सी, फ्रॉम। तो एब्सटेन के साथ क्या आती है, फ्रॉम आती है। तो option number D will be right. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिंगुलर प्लूरल से। आपको बेसिस का प्लूरल बताना क्या होगा। ऑप्शन आपके सामने गिवन है, तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो option number B will be right. इसमें क्या होगा, एस आई एस का क्या चेंज होता है, एस ई एस होता है। मैंने आपको सिंगुलर प्लूरल में बताया था, एस आई एस का हम प्लूरल करें तो क्या होता है, एस ई एस होता है। तो option number B will be right. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका डायरेक्ट इनडायरेक्ट से है। Rekha said to her mother do you know about it. तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, सेलेक्ट करिए चारों में से। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो भाई जब भी आपको इंटेरोगेटिव दे रखा होता है तो हम क्या यूज़ करते हैं, आस्क्ड। तो ए और डी तो वैसे ही गलत हो गया। अब बात करें आगे कनेक्टिंग वर्ड इफ बिल्कुल सही है। देखो यहाँ नो का नोज कर दिया है जो कि गलत है। प्रेजेंट का हम क्या करते हैं, पास्ट करते हैं, यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट का किस में चेंज करेंगे, पास्ट इंडेफिनिट में चेंज करेंगे। तो option number C will be right. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्टिव पैसिव से। It is time to take tea. आपको इसका पैसिव बताना है। चार ऑप्शन आपको गिवन है, तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। और भाई काफ़ी बार इस पैटर्न पर आपके पैसिव पूछे जा चुके हैं, तो आप इसको देख लीजिएगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो भाई आपको जब भी दे रखा हो it is time plus to plus verb की फर्स्ट फॉर्म, और हमें इसका करना हो पैसिव, तो कैसे करते हैं, it is time for object to plus be plus main verb की थर्ड फॉर्म। क्या करते हैं, it is time for object to plus be plus main verb की थर्ड फॉर्म। अब आप इसको देख लीजिए ये कहाँ पर है, it is time for, it is time for दोनों सही है, बाकी के दोनों गलत हैं नीचे वाले। तो it is time for object बिल्कुल सही है, पर देखो यहाँ टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है जो कि गलत है। क्या होना चाहिए, to plus be plus main verb की थर्ड फॉर्म होना चाहिए। तो option number B will be right. मैं एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ, आप अपनी नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिए। जब भी आपको दे रखा हो it is time to plus verb की फर्स्ट फॉर्म, तो हम क्या करते हैं, it is time, it is time for object to plus be plus main verb की थर्ड फॉर्म। तो आई होप आप समझ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पी क्यू आर एस से है। आपको प्रॉपर सीक्वेंस बताना है कौन सा इसमें से प्रॉपर सीक्वेंस होगा इन चारों में से। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। वीडियो रोक लीजिए, कोई जल्दबाजी नहीं है, आराम से लगाइए इसका सही ऑप्शन। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो भाई ऑप्शन नंबर सी आपका राइट होगा, Q S P R. His uncle did not send money for his expenses after he joined the college. तो option number C will be right. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है my sister has dash voice in my family. Sweet आएगा, द स्वीटेस्ट आएगा, ऑप्शन सी स्वीटेस्ट आएगा। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो option number B will be right, the sweetest हम यहाँ यूज करेंगे, क्योंकि जब भी कंपैरिजन हो रहा हो किससे, होल ग्रुप से, एक पर्सन या एक वस्तु का, तो हम सुपरलेटिव डिग्री लेते हैं। आप इसको ऐसे समझिए, एक पर्सन है, एक वस्तु है, उसका कंपैरिजन हो रहा है किससे, होल ग्रुप से। किसी एक पर्सन या एक वस्तु का कंपैरिजन हो रहा हो पूरे होल ग्रुप से, तो हम वहाँ सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ करते हैं। आइए क्वेश्चन देखते हैं, उसकी सिस्टर का क्या हो रहा है, कंपैरिजन हो रहा है किससे, पूरी फैमिली से, तो हम सुपरलेटिव डिग्री यूज़ करेंगे। तो option number B will be right. I hope आप समझ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगर भाई वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को एक लाइक करना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, he dash working on that project. Finished आएगा, हैज फिनिश्ड आएगा, इज फिनिशिंग आएगा। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो option number B will be right, he has finished working on that project. वह काम खत्म कर चुका है इस प्रोजेक्ट पर। तो option number B will be right. चलते हैं नेक्स्ट। तो भाई आपके कोई भी डाउट हो आप कमेंट बॉक्स की हेल्प ले सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक करना और हो सके तो शेयर कर देना। तो भाई मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Take care, bye bye.